Hello evers, आज हम लोग स्टार्ट करेंगी ICSE Boat Class 8 का Biology Ecosystem तो ठीक है? Let's start तो ecosystem स्टार्ट करने के पहले एक बच जान लेते हैं Ecosystem होता कै है तो ecosystem एक ऐसा जगा होता है या पिर एक ऐसा system होता है जिसको कौन मनाता है? बहुत सारे animals, insects, plants, sunlight, water यह सब के मिलने से एक सिस्टम बनता है उसको क्या कहते है इको सिस्टम तो एको सिस्टम के एरिया एक्जामपल है तो आपको कुछ भी हो सकता है पॉंड, ग्रास लैंड, फॉरेस्ट, यहां तक की गार्डन, आपका जो मतलब कोई यह टॉप होता है, इसके उपर मतलब पौधा लगा होता है, वो भी एक छोटा सा इको सिस्टम है, क्यों? क्योंकि वहां पे सनलाइट, वाटर और जितने भी इंसेक्ट्स और अर्थ वार् देखेंगे, तो वहां भी आपको एक छोटा सा इको सिस्टम दिख जाएगा, क्योंकि वहां पे कुछ छोटे-छोटे मतलब केच्वा या फिर आपको आर्थ वार्म्स वहां पे आपको रेंगते होए दिख जाएंगे, तो वह भी एक्जामपल हो जाता है किसका एक एको सि क्या-क्या होते हैं, वह एक बार देख लेते हैं, सबसे फर्स्ट आता है सनलाइट, तो जितना भी एको सिस्टम है, उसमें सनलाइट बहुत जादा जरूरी है, क्यों? सनलाइट से ही पौधे जो है फोटो सिंथेस करते हैं, और जितने भी मतलब छोटे-छोटे एनिमल्स जोटे-छोटे इंसेक्ट्स हैं, वो सब बैक्टिरियाज हैं, वो सब क्या करते हैं, सनलाइट से ही मतलब अपना जो एनरजी का मेन सोर्स उनका क्या होता है, सनलाइट होता है, अगर सनलाइट नहीं होगा, तो सिंपली ये प्लांट्स नहीं होंगे, और हो सकता है जितने क्या air क्यों जरूरी होता है क्योंकि photo synthesis करने के लिए जो plants को चाहिए होता है raw material उसमें carbon dioxide भी आता है ठीक है और carbon dioxide कहां से मिलेगा air से मिलेगा और जितने भी living creatures हैं उनको oxygen चाहिए तो oxygen कहां से मिलेगा वो भी air से मिलेगा ठीक है water तो water भी सब के लिए बहुत जरूरी है तो यह जितने भी cell है हमारे body के अंदर या जितने भी living things है उसके जितने भी cell है उनके अंदर क्या होता है water होता है जैसे human body 70% water से बना है उसलार जितने भी animals हैं उनमें किसी का body 70 80 90% water से ही बना होता है ठीक है तो इसलिए water बहुत जरूरी है temperature एक ecosystem को बनाने के लिए temperature भी बहुत जर होगेगा तो वहां को ecosystem नहीं बनेगा ठीक है soil soil भी बहुत जरूरी है क्यों soil पर ही plant रहता है हम लोग चलते हैं हम लोग रहते हैं घर बनाते हैं किस पर बनाते हैं soil पर बनाते हैं तो इसलिए ecosystem क्या main components यह सब है क्या क्या है एक बार लिवाइस कर लेते हैं sunlight air water temperature और soil यह सार polypenic. अबिछिंदा सीज रिविंग उते हैं जो साँस लेते हैं बड़े होते हैं उनसे को क्या कहा जाता है living things ठीक है तो बाइयो टिग में क्या क्या आते हैं सबसे पहले आते हैं autotrops को ऑ् advancement तरीकह से डिवाइट किया गया है तो एको कह jal है और दूसे को कहा जाता है है कि आप्यारो抱 अन। बना पकoa जाता है उन जो-ँदा होते हैं घुद बना ले हैं इसी तदर्फ मतलब और फूइं होते हैं और अपना खुद बना मुत बना दे गन्से सब्सक्राइब होते हैं वो अपना खाना कैसे बनाते हैं वो सनलाइट लेकर वाटर लेकर अपना खुद बना देते हैं इसी तरह कुछ-कुछ वेक्टेरियाज होते हैं वो भी मतलब अपना खाना खुद बनाते हैं तो इनको क्या कहा जाता है अब हेट्रोट्रॉप्स क्या होता है तो हेट् करता है एक एक होते हैं अएक होते हैं और यह नया ऊद्धा करора पने खाना उन्हाष Yak tax मदेन्थ tuoda प्रकार से थेड़ोगत सुटाइब को सब्सेट होते हैं एक होते हैं रगहते हैं ďक न momento क्या होते हैं these organisms mainly obtain food either directly from autotrophs और directly from other heterotrophs तो consumers उनको कहा जाता है जो अपना खाना directly किस से लेते हैं autotrophs से लेते हैं autotrophs मतलब क्या हो गया जितने भी plant हो गया उस से लेते हैं या फिर दूसरे जो हेट्रो दूसरे जो तो मतलब animal हैं उसके ओपर indirectly depend होते हैं ठीक है जैसे tiger किसके ओपर dependent करता है goat या फिर या फिर जो भी yönel उसके ओपर डिसे खाने के लिए और उस के लिए और उसी तरह एक हैं यह बकरी है तो वह लों किस पर करता हैं वह लोग हैत जितने भी autotrophs यानि plant उन पर depend करता है ठीक है तो आई होप समझ गए कि consumers क्या होते है उसके बाद तो consumers को यहां दो टाइप में बटागे एक को कहा जाता है हर्भी वोरस और दूसरे को कहा जाता है कार्भी वोरस तो यह आपने पहले पढ़ा होगा हर्भी वोरस उनको कहते हैं जो सिर्फ प्लांट खाते है और कार्भी वोरस उनको कहते हैं जो दूसरे एनिमल को भी खा लेते हैं जैसे लायन, humans उसके बाद टाइगर, beer यह सब इसको क्या खाते हैं कार्विवरस और यहां पर एक और चीज़ आता है यह Judas बोलते हैं तो आपनीवरस किसको बोल दोनों चीज़ खाते हैं वह ब्लांट का लगालट है दुसरे एनिमल्स को खाते हैं दूसरे एनिमल्स को खाते हैं ठीक है और उसके बाद Carnivores का जो सिर्फ Animals के Meat खाते हैं Example Cat, Spider, उसके बाद आपका जो Tiger हो गया, Lion हो गया, यह सब उसके बाद Omnivores, तो Omnivores जो दोनों खाते हैं जैसे Bear, Turtle, Monkey, Mice, Squirrel, Human, etc. यह सब क्या करते हैं? दोनों खाते हैं तो यहाँ पर आप Tiger लिख लिजेगा और Frog अटा दीजेगा इसके बाद Decomposers तो Decomposers उनको कहा जाता है जो include microorganism such as bacteria and fungi obtain nutrients by breaking down the main dead plants and animals तो Decomposers उनको कहा जाता है जो मतलब दूसरे plant या फिर जो दूसरे dead animals हैं उनको सड़ा के अपना खाना ले जैसे माले कुछी सड़ गया है तो उसको खाते हैं उनको क्या कहा जाता है Decomposer जैसे कुछ-कुछ वैक्टिरियाज होते हैं हमारी खाने को सड़ जाता है तो उसके उपर हरा क्रोर का लेयर लग जाता है वो सब क्या होता है Decomposer होता है अब देखेंगे Varmicomposting किसको कहते है Department of Work जैसे क्या होता है पहले काशने कि spreading करना है वो देख लेते हैं उसके आपको औक भॉकस लेना है इसके अंदर आपको कुछ एसे poets मेट्रियोल्स डालदेना है जैसे Eli Dan 1995 का चिलका में रख दीजे और तीन या चार हफते बाद आप अगर देखेंगे तो उसमें क्या होगा उसमें मतलब बहुत गंदी स्मेल आएगी और उसके ऊपर एक ग्रीन कलर या फिर ब्लू कलर का फंगी टाइप जम जाएगा तो वह सब क्या है वह सब है डीकंपोजर ठीक है तो इसक तो जितने भी जो फूड होते हैं जिसके अंदर बहुत जड़ा सॉल्ट और विनेगर होता है वह सब क्या करते हैं बहुत जादा मतलब गंदा वैक्टिरिया उसको मतलब एट्रैक्ट करते हैं तो वह जो वैक्टिरिया होते हैं वह डिजीज कॉजिंग होते हैं मतलब अग कर सकते हैं ठीक है do not add excess water अगर आप जादा पानी नहीं मिला देंगे तो क्या होगा कि जो डिकंपोजर है वो मतलब डिबा के भीतर से बाहर से मतलब बह बह के निकल जाएगा और मतलब आपके पूरा मतलब घर को गंडा कर देगा तो इसलिए उसमें जादा पानी नहीं डालन जाएगे और जादा पानी डालने से क्या होता है कि जो उसके भीतर जो छोटे-छोटे जो मतलब वेक्टिरियाज है या आर्थ वाम है वो सब डूपके मर जाएंगे इसलिए जादा पानी उसमें नहीं डालना ठीक है और फिर तीन या चार हफते के बाद आप देखेंगे क उसके ओपर मतलब एक स्वाईल लाइक मेटरियल जमा हो चुकी है तो वो साइल लाइक मेटरियल किया होता है कौन मनाता है उसको डीक। печ~~~ इसको कहा जाता है वर्मी कंपोस्टिंग और इसका मतलब एक यूजै है इसको नैचुरल फरटिलाजर की तरह सा च scorpt को ग्र 좀 Original का ख क्पोस्तिंग का यही काम है को ट्रध में और हैं प्रूं में तो आर naw वेज़ीटेबल वेज़ीटींग का यहीं काम है को तो वेज़ीटेबल वेष्ट वेश्ट हू différent यह और वह बनांगे नुस्का फर्लाइजर बनता ठीक है, natural fertilizer उसको बोलते हैं, ठीक है, तो abiotic components हमने पढ़ा, abiotic factors हमने पढ़ा, वो क्या थे, sunlight, temperature, water, air, soil, humidity, etc, humidity मतलब होता है, हवा में जो पानी की मातरा होती है, उसको humidity कहते हैं, ठीक है, और biotic में हमने पढ़ा, autotrops, autotrops मतलब जो अपना खाना खुद बनाते हैं, जैसे plant, bacterias, और heterotrops, heterotrops में आगए दो example, consumer और decomposer, consumer के दो टाइप है, herbivorous और carnivorous, herbivorous उनको कहते हैं, जो सरी plants खाते हैं, carbivorous उनको कहते हैं, जो meat खाते हैं, दूसरे animal का, और decomposer मतलब जो सड़े गले चीजों से अपना खाना लेते हैं, ठीक है, next, what will happen if the aquarium contain death plants and animal and in not clean properly, तो जो aquarium होता है, उसके अंदर अगर आप जो मरी मचलिया हैं, उनको छोड़ दे, तो क्या रहेगा मतलब, तो अगर मरी मचलिया जो होती हैं, अगर आप समें छोड़ दे, तो क्या होगा, जो मरी मचलिया हैं, उसके ओपर क्या, decomposers या scravengers जमा हो जा जाएंगे, और जो मचलिया उसको अपना खाना बनाए लएंगे, उसको खाने लगेंगे, तो उनका खाने से क्या होगा, कि वहाँ पे जो पानी है, वो बहुत गंदा हो जाएगा, इतना गंदा हो जाएगा, कि मतलब जो बाकी जो जिन्दा मचलिया सब है, वो सब भी मर ज आूरल और इंवारोंमेट्स सिमिलर्ट के इट इंवारोमेंनट तो जितने भी इंवारोमेंट्स होते हैं व Chief विभी सेशन। सिस्टम होता हमें इस दितना ग्रती तो चुल क्यों सकते यूब wanna assure you with उस पर हीमर नहीं हो, दाइरीक नेचर से आए, बारिश ने पानी आए और सुनलाइट अपका वह सूरिय सन से आए तो डायरेकली मतलब नेचर इसको कन्ट्रोल करता है तो उसको कहते हैं हम लोग natural ecosystem तो इसका example क्या हो सकता है forest garden उसके बाद garden आपका manmade भी हो सकता है उसके बाद आपका जो river है यह सब क्या है natural ecosystem का example है उसके बाद manmade तो manmade वो होता है जिसका मतलब temperature पानी देने का यह सब कौन control करे humans control करे जो मतलब हम लोग control कर सकते हैं तो इसका जो मतलब temperature है, water कब देना है, कब नहीं देना है, sunlight कितना देना है उसको, उसके बाद कौन कैसा air उस पर पहुचाना है, यह सब humans control कर सके, उसको कहते है, human made या फिर man made ecosystem, ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे, उसके बाद, interaction with an ecosystem, तो interaction कैसा होता है, if a carnivorous eat an herbivorous, that does not mean that the carbivorous was higher energy than the herbivorous, तो, जितने भी carbivorous होते हैं, जैसे lion, tiger, यह सब क्या करते हैं, herbivorous को खा जाते है, तो इसका मतलब यह है की जो carbivorous है, उसके अंदर मतलब, बहुत जादा energy होगा, ठीक है, ऐसा नहीं होता, इसका उल्टा होता है, जो herbivorous है, उसमें जादा energy होता है, carbivorous से, ठीक है, तो इनक मतलब हर्वे वोर्फ सब जो होते हैं जो इस से प्रोडिय्टर से अपना खाना लेते हैं उनको कहा जाता है primary consumer जैसे frog हो चकता है फिर कुछ-कुछ insects होते हैं जो plants को खा जाते हैं तो वो कहा जाते है primary consumer में इसके बाद secondary consumers secondary consumers उनको जो high कुछ्छ जाते हैं पर कोई मदब टाटाव या कोई मचली उसको खा जाती है तो किसमें जाएंगости secondary consumer में? सबसे उपर होता है terristy consumer इसको और से कह रहां, इसको खाता है यह सिंपलि जो s ventritos secondary consumer है, उनको खा जाता है जैसे snake तो snake को कौन खा जाता है, eagle खा जाता है इत्रीवर्ट को छोटे छोटे मशलियां खाती है और उन छोटे छोटे मशलियों को फिर कौन खा जाता है लार्ज फिस तो यहां प्रिडियूश कौन है यह ट्री लिफ्स प्रडिऊशर रहे और सबसे लास्ट में जो यह लाज फिस यह क्या है यह टैरिटरी गैर इस के aboard कैंनी सेखनी सभंड और इखन ले सकते हैं तो ट्री ती को कुन खात है पैरसाइट बर्ट्स खाते हैं और अपैरसाइट बगच को बर्ट लाइस खाता है और बड लाइस को यह फ्लैंगेमान निन प्रोटवड फॉट वाहित यह help करता है यह parasitic food chain है इसमें जितने भी parasites होते हैं वह आते हैं ठीक है तो normal food chain में यह animals आपको दीख गए लेकिन जो यह parasites जो होते हैं इसमें प्लागिलेट प्रोटोजोन जो आंज है यह parasite है ठीक है यह कहां होता है यह simply जो bird होता है bird lice उनके अंदर होता है food wave किसको बोलते है an interconnected network of food chain which form a multiple of feeding connections among different organisms of biotic common is called food wave तो जैसे यह एक food है इसको मतलब बहुत सारे animals इस पर खाते है फिर उनको कोई और खाता है फिर उनको कोई और खाता है इस ही को कहते है food wave जैसे यहां पर देखिए आपका यहां पर एक जो grass है तो grass तो बहुत कोई खाता है यह grass ओपर भी grass खाता है यह squirrel भी grass खाता है यह mice भी grass खाता है तो और यह खरगोश जो है वो भी grass खाता है तो ऐसे करके क्या होगाई grass कितने लोग खाते है उसके बाद यह जो खरगोश है फिर ये grasshopper को frog खा जाता है, उसके बाद फिर ये frog को कौन खाता है, owl या फिर eagle खा जाता है, तो ऐसे करके सब को एक दूसरे के ओपर depend करते हैं, अगर मालीजी आप एक भी चीज यहां से हटा दे, जैसे मानते हैं हम लोग यहां से स्री frog को हटा दिये, तो यहां पर क्या होग और बहुत जादा होने से क्या नुकसान हो जाएगा, कि जितने भी हमारे crops हैं, जितने भी हमारे मतलब पेड़ पहुदे हैं, चोटे-चोटे, उनको यह लोग खा कर देंगे, तो इसलिए यह बहुत जरूरी है कि इनको कोई खा जाए, ठीक है, तो ऐसा हमारा ecosystem बनाया गया most of these radiation are absorbed by earth surface, तो जितना भी हमारे ecosystem में, जितना भी हमारा energy होता है, वो सारा sun से आता है, ठीक है, sun का solar radiation होता है, sun का light होता है, इसका गर्मी होता है, और इसका radiation होता है, वो सब क्या करते हैं, हमारा earth है, वो सब को absorb कर लेता है, फिर वो absorb कर करके, वो किसको देता है, वो absorb करके, वह सारा एनर्जी जो होता है, वह प्लांट को मिल जाता है, फिर वह प्लांट से वह एनर्जी कौन ले लेता है, उसको जो प्लांट से एनर्जी है वह हर्भी वोरस सब ले लेते हैं, और फिर हर्भी वोरस से वह एनर्जी कौन लेता है, उसको खा के, कार्भी वोरस उनको ले तो यह है पिरामिड ओफ एनर्जी तो सबसे पहले देख लिए पिरामिड ओफ एनर्जी क्या होता है तो पिरामिड ओफ एनर्जी होता है कि जो मतलब सबसे नीचे होगा उसके अंदर सबसे ज़्यादा एनर्जी होगा ठीक है जैसे प्लांट तो plant के पहले सबसे ज़दा energy किसके भीतर होता है plant के भीतर होता है क्योंकि वो directly soil से ले लेते हैं ठीक है उसके बाद उसका 10% energy है उस plants को खा जाता है उसके अंदर जो energy जाती है वो पूरा 100% energy नहीं चले जाती है sun की उसका सिर्फ 10% energy ही जा पाता है जैसे माल लीजिए plant के पाद जो एक plant है उसके अंदर 100 energy है तो अगर herbivores उसको खा जाता है जैसे माल लीजिए कोई goat है उसको खा जाती है तो goat को ऐसा नहीं कि 100 energy ही मिल जाएगा उसको कितना मिलेगा सिर्फ 10% मिलेगा यानि सिर्फ 10 energy मिलेगा उसी तरह अगर गोट को कोई carnivores खा जाता है तो वो जो carnivores है उसको भी मतलब पूरा 10 energy नहीं मिल जाएगा उसको कितना मिलेगा सिर्फ 1 energy मिलेगा तो इसलिए मतलब अगर आगे सिर्फ खाते जाएगा तो उसको energy क्या होगा सिर्फ 10% करके ही मिलते जाएगा तो सबसे ज़ए energy किसके अंदर होता है प्लांट के अंदर उससे कम energy होता है किसी गोट या फिर गाई के अंदर उससे रही कम energy होता है किसी लायन या फिर टाइगर के अंदर अगर आप उसको इट करते हैं तो उसके बाद डू यू नो that the larger amount of pesticides are accumulate in the top carnivorous biomagnification क्या होता है तो simple से language हो समझे biomagnification क्या होता है कि जैसे हमारे जितने भी crops यहाँ पे होते हैं खेती होती है वहाँ पे हम लोग क्या करते है pesticides छीटते है pesticides को spray करते है pesticides उनको बोलते हैं जो मतलब bacteria उसको मारने में help करते है तो वह क्या होता है वह simply जो soil पे हम लोग छीटते है वह soil से वह सब transfer हो जाता है किस पे plants सब में ठीक है फिर उस plants को अगर मान लीजी हम लोग खाते है तो जो pesticides हमने छीटा था वह simply क्या होता है वह हमारे अंदर चला जाता है ठीक है और ऐसा करते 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 अगर बहुत जादा जमा हो जाए तो वह हमारे लिए death threatening हो जाता है मतलब उससे हम लोग मर भी सकते है और हमें मतलब बहुत सारे diseases हो सकते है तो इसी को कहते हैं यह बहुत harmful chemicals होते है ठीक है pesticides इसी को कहा जाता है bio magnification ठीक है अब देखते है conservation of forest and wildlife तो forest क्या होते है forest मतलब एक ऐसा जगा होता है यहाँ पर बहुत सारे plants, trees यह सब होते हैं और वहाँ पर मतलब क्या बहुत सारे animals और birds, insects वो सब रहते हैं एक साथ रहते हैं reptiles, सब कुछ रहते है उस जगह कहा जाता है forest आप जंगल के बारे में जानते ही होंगे तो हमारे यहाँ पर कितने सारे forest है एक tropical rainforest है दूसरा temperate, deciduous forest है और तीसरा आपका corniferous forest है ठीक है तो simply देख लेते हैं कि tropical rainforest में आपका क्या-क्या चीज़ देख रहे मिल जाएगा flora मतलब होता है आपका जितने भी plants होते है उन सब को कहा जाता है flora plants, trees, उन सब को कहा जाता है flora और funa का मतलब होता है जितने भी आपके जो animals है उन सब को कहा जाता है funa ठीक है तो फ्लोरा देख लेते हैं ट्रापिकल रेंफॉरेइश में कैसा फ्लोरा मिलेगा वहाँ पर एवर्गृ ट्रीज मिलेगा स्क्रब मिलेगा और बैम्बो मिलेगा एवर्ग्री ट्रीज उसको कहा जाता है जो मतलब कभी जिसका जो लीफ है वो कभी मतलब जहरे नहीं, ठीक है, हमीसा उसके पास leaf हो, कभी उसका leaf जहरे नहीं, ठीक है, तो जो bamboo होता है, farm होता है, scrubs होता है, इन सब मतलब यह evergreen trees होते हैं, जिससे mango हो गया, bubble, यह सब जो होते हैं, यह evergreen trees होते हैं, उसके बाद funa, तो जितने भी tropical rainforest है, उसके अंदर कैस जानवर आपको देखने मिलेंगे, funa, तो इसमें leopard मिल जाएगा आपको, monkey, उसके बाद cat मिल जाएगा, जंगली cat जिसको बोलते हैं, snake, बहुत सारे टाइप के insect, और मतलब बहुत सारे चीज, elephant, बहुत सारे चीज आपको वहाँ मिल जाएगे, ठीक है, उसके बाद देख ल मिलेगा, moth, deer, beetles, wolves, foxes, etc, ठीक है, अब आते हैं, cornifice forest में, cornifice forest में आपको flora मिल जाएगा, pine and fur tree, यह आपको जाहतर mountain में जैसा forest होता है, वो cornifice forest होता है, ठीक है, तो वहाँ आपको pine जैसा tree मिलेगा, और fur का tree मिलेगा, और funa क्या मिलता है वहाँ पे, तो जो mountain type होता है, वह आपको जादा animals तो नहीं देखने मिलेगा, लेकिन कुछ-कुछ मिल जाएगा, वहाँ पे आपको क्या मिल सकता है, squirrel, deer, wolf, goat, ऐसा चीज आपको आपको देखने मिल जाएगा, wildlife, all the species of plant, animal and other organism living in the wild is referred to as a wildlife, तो जितने भी species of plant होते हैं, animals होते हैं, और मतलब जितने भी organism जो एक wild में रहते हैं, जंगल में रहते हैं, उनको कहा जाता है wildlife, ठीक है, और वो उनका घर होता है, wildlife, मतलब जंगल उनका घर होता है, forest, तो biodiversity क्या होता है, तो variety of plants, animals and organisms that in which on the earth is collectively called as biodiversity, तो जितने भी plant, animals, insects, bacteria, इन सब को क्या कहा जाता है, biodiversity, एक सब को क्या कहा जाता है, biodiversity, ठीक है, अब देख लेते हैं, destruction of wildlife, तो हम लोग जो humans हैं, और मतलब बहुत सारे जो चीज होते हैं, इससे जो wildlife है, वो मतलब बहुत ज़्यादा बरवाद हो रहा है, destruct हो रहा है, क्यों हो रहा है देखते हैं पहले, इसका कारण क्या है, wildlife को बरवाद होने का कारण क्या है, तो in a few decades, its animal has been mostly hunted for fun, तो जो humans है, वो animals को मतलब अपने entertainment के लिए उनको सिकार करते हैं, उनको मारना स्टार्ट कर देते हैं, और खाने के लिए उनको मारते हैं, तो इससे क्या होता है, जो wildlife है, वो बहुत disturb हो जाता है, ठीक है, various body parts are illegally obtained from animals, such as bone, skin, hide and teeth of animals, तो बहुत सरे animals के जो body parts है, उन elephant trunk, deer का जो musk है वो, उसके बाद बहुत सारे animals को ऐसे ही मतलब मार दी आता है, ताकि उनके body का जो skin है, उसको बेचा जा सके, ठीक है, due to deforestization, deforestization का मतलब होता है आपका अपने जंगल को काटना, ठीक है, जंगल में इतने पेड हैं उनको काटना, इसको कहा जाता है, deforestization, त सब simply शहर या फिर गाव में चले जाएंगे, तो ऐसा अच्छा नहीं होता है, तो मतलब वो अहाँ पर मर जाते हैं, या फिर humans उनको मार देते हैं, डर से, तो इससे क्या होता है, मतलब उनका जो numbers है, यानि उनकी संख्या है, वो बहुत कम हो जाता है, और धीरे धीरे क्या ह होता है, तो in a large area for conservation of biodiversity, which includes both wildlife and plants, तो एक बहुत बड़ा जगा होता है, जिसको मतलब conserve करके रखा जाता है, जिसके अंदर क्या होते है, बहुत सारे wildlife और plants होते हैं, ठीक है, तो एक माले छोड़ा सा forest है, उसको biosphere reserves बना दिया गया, ताकि मतलब वहाँ पे जितने भी animals, plant, tree, य इनको बचा के रखने के लिए ऐसा bio reserves बनाया जाता है, तो इंडिया में ऐसा कहा कहा है देख लेते हैं, तो इंडिया में जो नंदा देवी biosphere है, जो उत्रांचल में, यह एक example है, biosphere reserve का, तो यहाँ पे कुछ rules होते हैं, जैसे मतलब आप यहाँ पे जाके woods को काट नहीं सकत किसी भी animal को नहीं मार सकते, किसी भी bio reserve में, ऐसा वहाँ पे rules होता है, और उसके मतलब उसको बहुत जादा protect करके रखा जाता है, फिर यह किये, पंचमीनी biosphere reserve is another biosphere located in the Madhya Pradesh, और Madhya Pradesh में भी एक पंचमीनी biosphere है, जहाँ पे, क्या-क्या अच्छा से रखा जाता है, वहाँ पे साल, टिक, जामून, सिल्वर फार्म, और एनिमल्स में, चिंकारा, लेप्टॉप, लियॉपर्ड, वाइल्ड डॉक्स, वूल्स, एड्सेक्टर, इन सब को मतलब protect करके रखा जाता है, ताकि यह सा मतलब बहुत कम नहीं हो जाए, अच्छा, अब देख लेते हैं, एंड इंडमिक स्पीसीज, उनको कहा जाता है, कि वो जो वो स्पीसीज, जो सिर्फ उस एरिया में ही मिले, ठीक है, ऐसे जो जैसे बर्ट्स, एनिमल्स, प्लांट्स, कुछ ऐसे होते हैं, जो सिर्फ उस स्पैसिफिक एरिया में ही मिलते हैं, जैसे पोलर बियर, तो पोलर बियर आपको हर जगा तो नहीं मिलेगा पोलर भी है आपको सिर्फ जहां पोलर होता है जहां बरफ होता है आइस होता है वहां वो मिलेगा तो वो क्या हो गया एक इंडमिक स्पीसीज हो गया उसके बाद टाइगर तो टाइगर तो हर जगा नहीं मिलता आपको वो सिर्फ जो मतलब फोरेश्ट होता है वहीं मिलेगा उसी तरह लायम भी हर जगा नहीं मिलता वो स्कूरिप इन पर चृब उसका एक्सील सवाना सौना इक स्लागत है ऊन्यदभ श्री करोड सेंट्यूरी ने सेंट्यूर सब्सक्राइड टाइरिया निभान च Nah lle softly सब्सक्राइपार मेरा destre स्टेट गॉवर्मेंट फॉर एक्जामपल मदुमनाई वाइड लाइफ सेंचूरी इन तम्हें लडू तो वाइड लाइफ सेंचूरी भी एक तरह का मतलब बायो रिजर्व होता है जिसको मदब प्रोटेक्ट करके रखा जाता है और वहां पर किसी भी हुमन का एंट्री मतल ख्री सेंटिंग कर सकते हैं। अगर आप आप ऐसा करते हैं तो आपके उपर मतलब Judiciary लागो आपके उपर क्योंत अ neither आपको मतलब सजा दिया जाएम है इसके खिलाफ ठीक है कौन कंट्रोल करता वहां का शुर्ट सेंट्रोल करते ठीक है सजा देने का मैं और उसकों मॉशन सेंचुरी का ठीक है अब देखते हैं नाशनल पार्क तो नाशनल पार्क और दूस एरिया वेर नुए हमन अक्टिविटी इस अलावड एट आल दपर्पस आप नाशनल पार्क इस तो प्रिज़ा फ्लोरा फ्यूना लैंड्सकेप को बचा के रखा जाता है फ्लोरा मतलब प् जाके रखा जाता है ठीक है तो इसका ग्जामपल क्या हो गया थाखा थाख का जी रंगा शनल पार्क इन इस अं वहाँ पर एक एनिमल को बचा के रखा जाता है उस-क 1 राइन उर्थ म आल उसको बचा के लाग dram भाम का तो do you know Satpura National Park in Madhya Pradesh was the first forest reserve in India तो जो Satpura National Park है वो Madhya Pradesh का Madhya Pradesh का जो first reserve है इंडिया का इंडिया का जो पहला forest reserve है उसका नाम क्या है? Satpura National Park जो कहां पे? Madhya Pradesh में वहां पे क्या होता है? वहां पे tigers को बचा कर रखा जाता है, preserve कर कर रखा जाता है But why is there a need to protect tiger? तो hunting के लिए, hunting करकर के humans ने जो tiger का जो population है उसको इतना कम कर दिया है कि वह मतलब कुछ अगर ऐसा चलता रहा तो वह कुछ दिन में क्या हो जाएंगे? Extint हो जाएंगे, मतलब एकदम ही खतम हो जाएंगे, zero हो जाएंगे, ठीक है? तो humans क्यों करते हैं tiger का hunting? Tiger को क्यों मारा जाता है? तो वह उलग मतलब दिखाने के लिए, या फिर मतलब entertainment के लिए, या फिर जो tiger का skin होता है, उसके लिए, या फिर tiger का claws होता है, या तित होता है इसके लिए मतलब humans क्या करते थे पहले tiger को मतलब मार देते थे ठीक है तो इससे क्या हो गया जो tiger का population है वो बहुत कम हो गया तो अब मतलब tiger का population इतना कम नहीं हो उसको बचाने के लिए हम लोग क्या करते नैशनल पार्क, reserves, wildlife protection वो सब करते हैं ताकि tiger को बचा के रखा जा सके अब देखते है what is project tiger तो project tiger क्या है तो project tiger जो central government का एक project है जो कब लागु किया गया था start कप किया था 1973 में तो उसके में अब्जेक्टिव क्या था कि tiger का जितना population है उसको बचा के रखा जाए और उसको बहुत जादा करने में help किया जाए मतलब उसको जादा किया जाए ताकि जो tiger है उनको कोई मार नहीं सके ठीक है और इसका मतलब उनको अपना habitats में रखा जाता है जैसे माले tiger को आप किसी मतलब circus में तो रख नहीं सकते क्योंकि मतलब यह law के खिलाफ है और उसके बाद tiger आपका कहा रहता है उसका जो natural habitat होगा forest होगा ठीक है और tiger project जो होता है इसके जलते हैं मतलब एक फाइदा हुआ कि आप देखा गया है कि 1973 के बाद से अब टाइगर की जो population है वह बहुत जादा ग्रो किये ठीक है तो यह जो project है काम कर रहा है अब है तो what is endangered species तो इंडेंजर स्पीसीज आर दोस हुआस नंबर सार रेपेडली डिमिशिंग तो दा लेव hunting या फिर कुछ और कारण से इतना कम हो चुके हैं कि वह instinct हो जाए मतलब खतम हो जाए एकदम जीरो हो जाए अर्थ पे उनका मतलब एक भी आबादी नहीं बचे ठीक है तो इसका example क्या होता है इंडेंजर स्पीसीज का आपका example होगा जो घरियाल है ब्लैक बग है साइबेर क्रेन है फोरेस्ट आउटलैंट है टाइगर राइनो यह सब किसमें जाते हैं इंडेंजर स्पीसीज आपने सुना होगा सल्मान खान का जो मतलब वह ब्लैक बग को उन्होंने मार दिया था उसका जलते उनको मतलब अभी तक काफी जादा मतलब कोट में पेश होना पड़त है तो वह क्यों हुआ था क्योंकि जो ब्लैक बग है वह एक मतलब बहुत जादा प्रोटेक्टेड अनिमाल है ठीक है उसको प्रोटेक्ट करके रखा जाता है क्योंकि वह इंडेंजर स्पीसीज उनका जो पॉपलेशन हो ऐसे ही बहुत कम है असलमान खान ने उसे ही मार दि आप देखते हुँ अब दीखते हैं माइग्रेशन बट्स मतलब मतलब होता है वह बड़्स जो सीसन चेंज करके मतलब सीजन चेंज होता है थंडा से गर्मी प्द्दा करता है यह अपर फूट के लिए अपने बच्चों कोластर जेनम देने की एक रहते वहां से दूसरे माने भी थी जरंए थरव में फॉर सब्सक्राण पर्दिया और आनका थी गडर्टी। और यहां इंडिया में वो अपने बच्चों को भी जरम देते हैं, ठीके, एक ले करते हैं Food Pyramid and Independent Dependence Organisms अब Food Pyramid क्या होता है, एक बार यह फिर से देखेंगे तो Food Pyramid देखते हैं एक बार तो यह Food Pyramid है पहले आपने पढ़ा था, सबसे नीचे आता है Producer दूसरे बाद आता है increasing consumer, third में आता है secondary consumer, और last में आता है territory consumer, फिस्ट में आपका ग्जामपल लिख सकते हैं, example हो सकता है plant, primary consumer का example हो सकता है grasshopper, secondary consumer का example हो सकता है आपका frog, territory consumer का example हो सकता है आपका snake और इसके ऊपर भी अगर आप जा सकते हैं तो जा सकते हैं ठीक है इसके ऊपर जाएंगे तो आप क्या आजाएगा आपका टेरिटरी का एक और example आजाएगा आपका eagle eagle snake को खा जाता है तो जो पिरामिड है ecological पिरामिड उसको तीन टाइप में बाटा गया है पिरामिड ऑफ नंबर पिरामिड ऑफ बायो मास और पिरामिड ऑफ एनर्जी तो पिरामिड ऑफ नंबर क्या होता है तो पिरामिड ऑफ नंबर होता है तो पिरामिड ऑफ नंबर रिप्रेसेंट अ रिलेशन्शिप बेट्व प्रोडूसर हर्भी वोरस एंड कर्डवी वोरस इंटरम आफ नंबर और अब्यूडेंस तो जो पिरामिड आफ नंबर सिंप्ली है क्या समझे ठीक है यह आपको नंबर बताता है कि वह अनिमल या फिर वह चीज कितना ज्यादा है जैसे ग्रास तो हमारे यहां पर सबसे ज्य तो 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 यह सबको एक जगा लेकर आ जाए तो मतलब हो बहुत जादा हो जाएगा, ठीक है, बहुत जादा, मतलब काफी बहुत भारी हो जाएगा, बायोमाज उसका बहुत जादा होगा, उसके बाद जितने भी ग्रास होपर है, आप अगर उसको एक साथ लाकर, उसका वेट करें, तो उसका वेट भी जो होगा, वो जो ग्रास है, उससे कम होगा ठीक है मान लीजिए अगर 10 किलो ग्रास है तो उसके बाद जो ग्रास होपर का वेट करेंगे तो ग्रास होपर का जो वेट है वो सिंपली है ग्रास से कम होगा क्योंकि ग्रास होपर ग्रास से ऐसे भी नंबर में बहुत कम होते हैं ठीक है तो सबसे पहले क्या आ सबसे जर्डा बाय। मतलब होता है वो कितना भारी एमनदाब उसमें कितना ज़्याद多 वेट खिंदना जो उसके बाद जो नहीं फर जो तोटिल एṣe वह वहँंदा भृएट हो एगा अप और उसके बाद last में सबका आएगा snake तो snake का जो पूरा जितना भी snake है उसका weight frog से कम होगा ठीक है आपका मैं एक snake का बाद नी कर रहा हूँ बहुत सारी snake अगर आप जमा कर ले तो ठीक है dry या फिर fresh weight next pyramid of energy जैसा हमने पहले पढ़ा था कि सबसे ज़्यादा energy किसके बीतर होगा सबसे ज़्यादा energy होगा plant के बीतर क्योंकि वो directly sun से ले लेते हैं sun का absorb करके वो सारा energy directly plant के बीतर जाता है सबसे ज़्यादा energy किसके बीतर होगा plant के बीतर उसका 10% energy है वो अगर वो plant को जो खाते हैं के अंदर चला जाएगा तो कौन खाता है उनको हर्भी वोरस खाते हैं उसके बाद अब जो हर्भी वोरस को खा जाए उसके अंदर उसका 10% एनर्जी चला जाएगा ठीक है तो जैसे लायन अगर किसी डियर को खाता है तो डियर का जो 10% सबसे कम संख्या होगा सबसे कम नंबर होगा स्नेक या फिर उसको जो खाता है वो का उसके बाद ब्राइमिट ऑल्फ अवा इसके बाद प्राइमिड और सबसे नीचे इसके बाद उसके is अब भारी होगा और यह सबसे ऊपर है वह सबसे कम भारी होगा ठीक है और यह आप समझ गए हैं इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड एक दूसरे के ओपर depend करते हैं, किसी ना किसी रूप से, ठीक है? जैसे माल लिजे, कि जो, जो goat है, वो किसके ओपर depend करता है? वो depend करता है grass के ओपर, अपने खाने के लिए, अगर grass उगे ही नहीं, तो goat क्या होगा, भूख से, मर जाएगा, ठीक है? उसी तरह जो tiger है, वो tiger किस पर depend करता है? गोट या फिर पर, अगर deer और goat होगा ही नहीं, तो tiger क्या खाएगा? तो tiger भी मर जाएगा, ऐसी ही, तो इसी तरह जो सारे चीज होते हैं, वो किसी ना किसी पर depend करते हैं, अपना काम के लिए, और जितने भी flower वाले plants होते हैं, वो अपना जो pollen है, pollen जो है, उसको transfer करने के लिए, इंसेक्स के ओपर depend करते हैं, तो अगर plant ही नहीं होंगे, तो insects नहीं होगा, इंसेक्ट नहीं होगा, तो plant का जो pollen हो transfer नहीं होगा, और अगर insect नहीं होगा, तो जो frog है, वो क्या खाएगा, frog नहीं होगा, तो snake है, वो क्या खाएगा, और snake ही नहीं होगा, तो आपका जो eagle है, वो क्या खाएगा, तो ऐसा करके, जो सारे जो animals होते हैं, organisms होते हैं, वो एक दूसरा पर depend करते हैं, अपना food या फिर किसी और चीज के लिए नेक्स्ट अब यहां देखते हैं सिम्बोसिस क्या होता है ठीक है तो सिम्बोसिस क्या होता है यह देख लेते हैं सिम्बोसिस मतलब उस टाइप का इंटरेक्शन को बोलते हैं जहां पर दोनों को फाइदा हो ऐसा एक्झामपल जिसको दोनों में फायदा हो। एक्झामपल के साथ जिया कर देते हैं ऊङ से एक जाफसी ऐसे आपका यहाँ पारा जैसे जो जो प्लांट का जूस पीतेज को फूल ऑगा जुर्स पीते आपके करने के लिए इंसेक्ट का help ले लेट ठीक है जो pollen वह इंसक्क के pair में लग जाता है और जब वह दूसरे पोध में जाता है तो सिग्वर क्रोकरleading होता है और एक बidd का जो relation होता है वो आपको देखने मिल जाएगा तो एक जो बड़ होता है वो क्या करता है जो क्रोकोडाइल है उसका दात के पास जितने भी मतलब मीट या फिर जो पसा होता है उनको वो मतलब निकाल लेता है अपने चोच से तो इससे क्या होता है उसको खाना मिल जाता है और ज जिसमें स्रिफ एक को फाइदा हो और एक को नुकसान हो जाए ठीक है जैसे एक को फाइदा हो एक को नुकसान हो जाए जैसे प्लाजमोडियम हो गया ठीक है तो प्लाजमोडियम जो होता है वो मस्कीटो से हुमन के अंदर चला जाता है ठीक है तो हुमन के अंदर जाने से उसको तो फाइदा हो जाता है, उसको तो खाना मिल जाता है, लेकिन हुमन को फाइदा नहीं होता है, हुमन को क्या होता है, नुकसान हो जाता है, हुमन को क्या होता है, डिजीज हो जाता है, तो डिजीज हो क्या बोलते है, मलेरिया बोलते है, तो उसी तरह मतलब जिसमें सिर ओर बेडिको खाने लगता है इससे क्या लुटाइ। जो अनिमल है जो उसके अंदर आ उनोर मर जाता है। तो इससमेंज एक का फाईदा हुआ है जो भीतर है उनको फाइदा होगय है। तो जिसके अंदर वो जाते हैं, उनको अपना host बना लेते हैं, गुलाम बना लेते हैं तो इसमें ज़्छाइब प्लाजमोडियम, जाम्स, वैक्टिरिया यह सब इसके अंदर आते हैं, ठीक है? Predation, तो predation मतलब होता है एक prey होगा और एक होगा predator predator, prey मतलब होता है, shikar predator मतलब होता है, shikari तो tiger और deer के बीच में ए यह relation होता है, tiger क्या करता है, deer को मार के खाजाता है, ठीक है ? तो इसमें जह benil हो क्या हो गया venator और deer हो गया हो जाएंगा prey, तो इसमें भी वह होता है एक को benefit होता है, एक को harm होता है, लिसका भी exact आप देख सकत इस टाइगर क्या करते है डियर को शिकार बनाता है ठीक है रिस्क टु एको सिस्टेम अब इको सिस्टम का रिक्स कि है छो हम लोग बरवात करते है उसका रिक्स क्या हो सकते है तो जो एको सिस्टम अगरा o Recserاح कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं increasing industrialization increasing population and increasing specific अप्रोच एव पोस अग्रेट रिस्क टुदा एको सिस्टम अप्रोच हम लोग जो एको सिस्टम बरवात कर रहे हैं कैसे हर जगा पर फैक्टरिस खोलते जा रहे हैं इंडुड़ाइशन करते जा रहे हैं पॉल्यूशन कर रहे हैं इतना पॉपिलेशन हमारा जो इतना ड् varit using Change . हम लोग फ्थीज़ चाहिए और रहने के लिए हम लोग जो ट्रीज और थीज़ और उसको काटते जाएंगे पेपर के लिए प्लांट्स को काटा बन Flash बнокत्रिबान उसको काल जाता हैhrने के लिए च्छाट इससे क्या होता है इको सिस्टम जो है वह वह बहुत को और बहुत सारे अनिमल्स को मार दे जाता है ऐसे ही, फिर कुछ उच करने के लिए हम लोग अनिमल्स को मार देता है, इन्यटेर्मिन के लिए कोई कोई मार देता है, या फिर उसके मतलब फर के लिए, मस्क के लिए, या फिर उसके स्किन के लिए अनिमल्स को मार दे जाता है, इसका मतलब बहुत नुक्सान हो सकता है इससे क्या हो सकता है? बहुत सारे जो animals हैं वो instinct हो जाएंगे तो इससे मतलब जो हमारा balance है वो बिगड़ जाएगा ठीक है? जैसे अगर माली जी जो जितने भी हमारे birds है वो सारे birds खतम हो जाएए तो क्या होगा? हमारे जितने भी insects हैं वो बहुत ज़ादा population हो जाएगा उनका और वो लोग क्या करेंगे जितने भी हमारे crops हैं उसको खा जाएगे और last में हमारे लिए खाने के लिए कुछ नहीं बचेगा तो ये हमारे लिए बहुत खराब होगा इसलिए मतलब इन सबका जो balance से वो बनाए रखना बहुत ज़रूरी है लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं ये deforestization, industrialization और population को बहुत जादा कर रहे हैं अपना और floods आती है तो इससे क्या होगा flood आना बहुत तेज हो जाएगा बहुत ज़्यादा बाड आएंगी या फिर सुखा पड़ जाएगा या फिर मतलब आपका जो climate है वो बहुत गंदा हो जाएगा pollution हो जाएगा वहाँ पर ठीक है तो इससा नहीं करना चाहिए इसको बचाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं जितने जादा trees हो सकते उतने जादा trees लगा सकते हैं जितने जादा trees लगा सकते उतने लगा सकते हैं और tree लगाने से क्या होगा forestization वापस आ जाएगा ठीक है next thank you तो आपका ये complete हो गया ये chapter मैंने बाकी chapters को भी complete किया है या से heat and its effect, light etc आप एक बार description में जाकर देख लिजे मैं वहाँ पर आपको link दे दूँगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया मैं आपका पूरा syllabus complete कर दूँगा and thanks for watching, bye bye